Doston hamare channel gyan bhandhar में आपका बहुत बहुत swagat है। आज हम जानेंगे पहाड़ों पर ठंड अधिक क्यों होती है, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। घूमने के लिए अक्सर हम ठंडे प्रदेश को ही चुनते हैं और ठंडा प्रदेश मतलब पहाड़ों से घिरी हुई जगह, इसलिए पहाड़ों पर घूमना किसे अच्छा नहीं लगता। अक्सर गर्मी की छुट्टी में सभी पहाड़ों पर ही घूमने जाते हैं। पहाड़ों पर गर्मी में भी ठंडा मौसम होता है, सर्दी में तो यहाँ पर सर्द बढ़ जाती है, हर जगह बर्फ फैला हो जाता है। लेकिन हमारा सवाल है कि आखिर क्यों पहाड़ों पर ठंड ज्यादा होती है। पहाड़ों पर सूरज की किरणें सबसे तेज और सीधी पड़ती है, फिर भी वहां पर ठंड मैदानी जगहों की तुलना में ज्यादा होती है। आइए जानते हैं। दरअसल मैदानी इलाकों की तुलना में पहाड़ों में हवा पर दबाव कम होता है। शोधकर्ता बताते हैं कि पहाड़ों पर हवा खुली खुली होती है, जिसके कारण हवा में उष्मा ग्रहण करने की क्षमता कम होती है। यही कारण है कि पहाड़ों पर सूर्य का प्रकाश होने पर भी ठंड का एहसास होता है, जबकि मैदानी जगहों पर वायु सघन होती है, इसलिए पेड़ पौधे होने के बावजूद यहाँ पर गर्मी ज्यादा लगती है। असल में किसी भी व्यक्ति को ठंडी या गर्मी का एहसास सूरज की धूप के कारण नहीं बल्कि हवा के कारण होता है। यही कारण है कि अंतरिक्ष में गर्मी नहीं ठंडक होती है। यही कारण है कि पहाड़ों पर बर्फ पिघलती नहीं है, क्योंकि वहां हवा विकर होती है, जबकि मैदानी जगहों पर हवा का दबाव ज्यादा होता है। हवा पेड़ पौधे से टकरा कर वापस आ जाती है, इसलिए पहाड़ों पर मैदानी इलाकों की तुलना में ज्यादा ठंड होती है। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद।